हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डीजू और मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे चैनल PREM SE पर। आज हम बनाने जा रहे हैं FISH MUSTARD GRAVY। जी हाँ, FISH MUSTARD GRAVY जो कि कोलकाता में बहुत फेमस है। अगर आप भी अपने खाने में कुछ नया तड़का लगाना चाहते हैं, ये सही टाइम है दोस्तों। चलिए हम लोग बनाते हैं FISH MUSTARD GRAVY और इसका रेसिपी जान लेते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए MUSTARD SEEDS, जिसको हम सरसों कहते हैं। वो हम लोग ले लेंगे लगभग 30 ग्राम। और फिर हमें चाहिए होगा 200 ग्राम कटा हुआ ONION, 200 ग्राम कटा हुआ TOMATO, और उसके बाद 4 से 6 आपको चाहिए होगी हरी मिर्ची। फिर चाहिए होगा आपको मसालों में मिर्ची पाउडर, हल्दी, और आपको चाहिए होगा नमक स्वाद अनुसार और धनिया पाउडर। जी हाँ दोस्तों, धनिया पाउडर भी आपको चाहिए होगा। इसके बाद आपको चाहिए होगा कटा हुआ हरा धनिया, जो कि आपको गार्निशिंग के लिए चाहिए होगा। फिर आप ले लीजिए इमली। इमली भी आपको आसानी से मिल जाती है ग्रॉसरी स्टोर में, इसीलिए सबसे पहले हम लोग इमली को पानी में भिगो के रखेंगे। ये लगभग 50 ग्राम तक इमली होगा, 30 से 50 ग्राम होगा, I am not sure about the quantity. इसको हम लोग पानी में भिगो के रखेंगे। और वैसे ही ये स्पून से मैंने लगभग 2 चम्मच लिया है दोस्तों, जो कि एग्जैक्ट 30 ग्राम, अ, सरसों होगा, जिसको हम लोग, अ, MUSTARD SEEDS भी कहते हैं। MUSTARD SEEDS को आपको पानी में भिगो के रखना है। इसको हम लोग भिगो के रखेंगे लगभग 10 से 15 मिनट तक, जबकि ये जब, जब, जब तक कि ये अच्छी तरह से नीचे गल, गल ना जाए, थोड़ा सा हल्का हो जाता है, फूलने लग जाता है दोस्तों। इसको आप भिगो के रखिए लगभग से 10 से 15 मिनट तक। इसके बाद हम लोग सबसे पहले इसकी पिसाई कर लेंगे। जिस, अ, MUSTARD SEEDS को हमने भिगो के रखा था उसको सबसे नीचे हम लोग डालेंगे ग्राइंडर जार में, ताकि वो ऊपर उछल के ना आए। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। इसको लेने के बाद इसके जो पानी हमने डाला था वो पानी भी इसमें डाल दिया है मैंने, और लगभग 200 ग्राम जो मैंने आपको बताया था। ONION मोटे-मोटे भी आप काट सकते हो, उस ONION को आप इस पर डाल दीजिए। इसके बाद आप ले लीजिए हरी मिर्च। मेरे को तीखा पसंद है और मेरे घर वाले सब तीखा खाते हैं, तो इसलिए मैंने लगभग 5 से 6 लिया है। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से, आपके स्वाद के हिसाब से क्वांटिटी चेंज कर सकते हैं। ये, अ, मैंने लगभग ले लिया है छः, छः, अ, से 7 मिर्ची मैंने ले लिया है दोस्तों। ये बहुत ही अच्छा लगता है। अब इस पर मैंने हल्का सा एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लिया है, और वैसे ही छोटे 3 कलियां मैंने ले लिया है लहसुन का भी। इसको हम लोग अभी अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे दोस्तों। ग्राइंड करने के बाद ये कुछ इस प्रकार दिखेगा। आपको थोड़ा बारीक ग्राइंड करना होगा ताकि सरसों अच्छी तरह पिस जाए। जैसे ये ग्राइंड रेडी हो जाता है इसको आप साइड में रख लीजिए दोस्तों। अब हम लोग ले लेते हैं मछली। मैंने लिया है रोहू मछली, जो लगभग 500 ग्राम है दोस्तों। इसको आप ले लीजिए। इसका आप, अ, चाहे तो सर भी रख सकते हैं, पूंछ भी रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने इस पर अच्छी तरह से मैरिनेशन के लिए हल्दी लगाया है।
और इस पर लगाया है मैंने नमक, जो कि लगभग आधा चम्मच होगा, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी ग्रेवी में नमक डालने वाले हैं तो आप थोड़ा सा क्वांटिटी देख के लीजिए। इसको अच्छी तरह से मिला लीजिए। मिला करके इसको लगभग पाँच मिनट के लिए आप रख दीजिए अलग से। इस पर हल्दी अच्छी तरह से लगा लीजिए और नमक भी अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए दोस्तों। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम लोग पहले फ्राई कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग लेंगे एक कढ़ाई और उस पर मैं ले लूँगा नॉर्मल ऑयल, जो कि आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस पर लिया है राइस ब्रान ऑयल और लगभग मैं पाँच स्पून इस पर चम तेल डाल के ले लूँगा, क्योंकि मुझे मछली भी फ्राई करना है और उसी तेल में जिसमें मैंने मछली फ्राई किया है, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा उसी पर मैं पूरा ग्रेवी और पूरा डिश बनाने वाला हूँ दोस्तों। तो इसीलिए ही मैंने मछली के इस डिश के लिए लगभग पाँच चम्मच तेल ले लिया है दोस्तों। इसको अच्छी तरह गर्म कर लिया है मैंने, देख सकते हैं आप। अब मैं इसमें अच्छी तरह से ही मछलियों को अच्छी तरह फ्राई कर लूँगा जब तक कि रेड कलर के नहीं हो जाते, अच्छी तरह गोल्डन रेड होने लगते हैं, तभी हमें इस मछलियों को उठाना है। आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आप ज़्यादा डीप फ्राई भी ना करें। कुछ लोगों को ज़्यादा डीप फ्राई पसंद नहीं है तो फिर आप हल्का शैलो फ्राई करके भी मछलियाँ ले सकते हैं, उससे भी ग्रेवी पर स्वाद बहुत बनता है। मैं इसको डीप फ्राई करना पसंद करता हूँ क्योंकि मुझे ग्रेवी उस प्रकार से पसंद है मछलियों। बहुत सारे लोगों को मछलियाँ जो है ग्रेवी में थोड़ा फ्राई पसंद है और बहुत सारे लोगों को नहीं। सो अपने चॉइस के हिसाब से आप अपने में चेंजेस कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा मछली अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी मैं सारे मछलियों को इसी प्रकार से मैंने फ्राई कर लिया दोस्तों, देखिए। अब इस पर जो बचा हुआ मेरा ऑयल था उसको मैं वेस्ट नहीं करूँगा दोस्तों। इस पर हल्दी और नमक का भी थोड़ा-थोड़ा बचा हुआ इस पर जो गिर गया होगा उसको भी मैं यूज़ करूँगा। सबसे पहले मैं अपने टमाटोज़ को अच्छी तरह से गला लूँगा। सबसे पहले जो कटे हुए टमाटर थे लगभग 200 ग्राम, उसको मैं अच्छी तरह से इस पर पका लूँगा। इस पर फिर भी मुझे नमक और हल्दी मैं अभी से डाल दूँगा दोस्तों। अभी आप देख सकते हैं अच्छी तरह पक रहा है। इस पर मैंने डाला है एक चम्मच हल्दी, जो मैंने पूरे ग्रेवी के लिए बनाया है। एक चम्मच हल्दी मुझे ज़रूरत पड़ेगा, वो मैंने इस पर डाल दिया है। अब मैं इस पर डालूँगा आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक। जी हाँ दोस्तों, फिर मैंने ये पूरा जो नमक है इसको अच्छी तरह से डाल कर के पूरी ग्रेवी के कंसिस्ट, आपके अगर ग्रेवी आप ज़्यादा बना रहे हो तो आपको ज़्यादा ही नमक डालना पड़ेगा, उसके हिसाब से आप देख लीजिए। तो मैंने इसको अच्छी तरह से अभी फ्राई कर लिया है, देख सकते हैं आप अच्छी तरह टमाटर गलने लगे हैं और तेल भी छोड़ने लगा है दोस्तों। अभी इस पर अभी हम लोगों ने जो पेस्ट बना के रखा था वो पेस्ट डालने का टाइम आ गया है। अभी हम लोग इस पर ये पेस्ट डाल देंगे दोस्तों। इसको डालते समय ध्यान से, क्योंकि जैसे आप पेस्ट डालने लगते हैं बहुत छींटे गिरते हैं, तो अपने आप को थोड़ा संभाल के दोस्तों। देखिए मैंने अच्छी तरह से इसको डाल दिया है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लूँगा कि कुछ इस प्रकार दिखेगा। मिक्स करके मैंने इसको पकाया है लगभग पाँच से दस मिनट, तब ये इस प्रकार दिखता है। पाँच दस मिनट पकाने के बाद दोस्तों अभी आपको मसाले डालने का टाइम आ गया है। मैं इस पर डाल रहा हूँ एक चम्मच लाल मिर्च, और फिर मैंने डाला इस पर धनिया पाउडर भी, लगभग एक चम्मच। इसको डाल के अच्छी तरह से मैं मिला लूँगा। और इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो मैंने इमली डाल के रखा था पानी में, वो कुछ इस प्रकार हो गया है अभी। अब दोस्तों इसको अच्छी तरह से आप स्मैश करके इसका जो पल्प है आप निकाल लीजिए। सिर्फ इमली का पानी हमें यूज़ करना होता है। अब मैं इसको अच्छी तरह पकाऊंगा लगभग 10 मिनट तक। जैसे ही ये अच्छी तरह पकने लग जाएगा, ये तेल छोड़ने लगेगा, कुछ इस प्रकार हो जाएगा दोस्तों। देखिए आप, तेज़ तेल अच्छी तरह छोड़ने लगा है मेरा ग्रेवी, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसकी। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम लोग सबसे पहले इस पर इमली वाटर डाल देंगे। जी हाँ दोस्तों, टमाटर का जो पल्प हटा करके मैंने जो वाटर रखा था, इमली का पानी, उसको मैंने अभी इस पर डाल दिया है। अब इस पर मेरे को मेरे को डालना है जो मछलियाँ मैंने फ्राई करके रखी थी, वो भी मैं इस पर डाल दूँगा और अच्छी तरह मिक्स करके थोड़ा पानी के साथ इसको पकाऊंगा दोस्तों। पहले आप मछली डाल दीजिए। अगर आपको लग रहा है कि पानी कम है ग्रेवी में, अगर आप थिक खाना चाहते हैं आप इसी प्रकार से पका सकते हैं, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा ये और ग्रेवी बनाना है तो फिर आप मेरी तरह तरह थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं इस पर। अब मैं इसको पकाऊंगा लगभग पंद्रह मिनट तक, अच्छी तरह से उबाल आने तक अच्छी तरह पकाऊंगा इसको, ताकि वो मछली का जो ऑयल है, जो मछली का ऑयल है और जो जो ग्रेवी है उस पर अच्छी तरह मिक्स होकर इसका अच्छा मतलब वो होने लगे। देख सकते हैं आप कितनी कितनी अच्छी तरह से ये बॉईल हो रहा है दोस्तों। तेल भी चारों तरफ छोड़ने लग गया है ये। अभी मेरी ग्रेवी बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। बहुत ही लाजवाब होती है इसका टेस्ट दोस्तों, ये बहुत अच्छा होता है, कुछ अलग हटके होता है डिश। आप अगर आप ट्राई नहीं किए हैं, मैं तो आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसके जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं मैंने सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, चार लोगों के हिसाब से मैंने डाले हैं, आप इसको देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आपका कमेंट भी हमको ज़रूर लिख के भेजिए। इसको गार्निश करने के लिए सबसे पहले मैंने एक प्लेट में अच्छी तरह से मछलियों को निकाल लिया है और इस पर मैं धनिया डाल करके गार्निशिंग करूँगा दोस्तों। आपके सारे कमेंट्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों, बहुत इंस्पायर करते हैं। इसी प्रकार से मैं अपने वीडियोस डालता रहूँ, इसके लिए आप हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हमें अपने कमेंट्स भेजिए और अपने इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिए दोस्तों। और हमें अपना सपोर्ट इसी प्रकार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay happy, bye दोस्तों।